Hey guys, welcome to Devbhoomi career point. तो देखिए दोस्तों, सामान्य हिंदी टेस्ट सीरीज पार्ट 69 है और इसमें भी आपको मिलेंगे सामान्य हिंदी के महत्वपूर्ण Mcqs। देखिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल ये टेस्ट सीरीज है, उत्तराखंड जीके टेस्ट सीरीज, सामान्य हिंदी टेस्ट सीरीज और साथ ही सामान्य ज्ञान टेस्ट सीरीज। तो बिल्कुल भी आपने स्किप नहीं करना है इनको, अच्छे से इन क्वेश्चनों को देखना है, क्योंकि UKSSSC का जो नवीनतम पैटर्न है उस पर आधारित ये सामान्य हिंदी के Mcqs हैं। बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी जो लोग इस सीरीज़ को फॉलो करते हैं। आने वाले एग्जाम में आप खुद ही आकलन कर लेंगे कि कितना ज़्यादा आपको यहाँ से फ़ायदा होता है। तो इसलिए मैं बोलता हूँ हर क्वेश्चन को देखिए, समझिए और अपना आंसर कीजिए। चलिए देखेंगे आज भी और अपना स्कोर कमेंट कीजिएगा। साथ ही वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, शेयर करना ना भूलें। तो चलिए बढ़ते हैं पहले क्वेश्चन की तरफ। तो पहला क्वेश्चन है, देखिए, जौनसारी बोली निम्नलिखित में से किस वर्ग में आती है? ठीक है, तो यहाँ पे वर्ग बताना है आपने जौनसारी बोली का, किस वर्ग में इसको रखा जाता है। तो ये क्वेश्चन पूर्व में पूछा जा चुका है UKSSSC के एग्जाम में। And the right answer is option C, Jaunsari बोली आती है दोस्तों पश्चिमी पहाड़ी में। ठीक है, अगर ध्यान रखें हम हाँ, उत्तराखंड का अगर मैं मैप की बात करूँ दोस्तों, ठीक है, उत्तराखंड के मैप के हिसाब से हम देखें तो जौनसार क्षेत्र देहरादून में आता है, ठीक है, जो कि उत्तराखंड की दृष्टि से पश्चिमी भाग में आता है, तो यानी कि इसलिए ये हो जाता है पश्चिमी पहाड़ी। ठीक है, थोड़ा यहाँ पे लॉजिक लगाने की आवश्यकता थी। लास्ट एग्जाम में भी बहुत से कैंडिडेट्स ने इसको सही किया होगा ऐसे यहाँ पे इमेजिन करके, ठीक है, कि जौनसार जो क्षेत्र है वो उत्तराखंड के पश्चिम भाग में स्थित है। ठीक है, तो चलिए बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। पुरुषोत्तम में कौन सी संधि होगी? ठीक है, तो पुरुषोत्तम, पुरुषोत्तम, ठीक है, पुरुष धन उत्तम, ठीक है, और धन उ हो रहा है यहाँ पे, तो पुरुषोत्तम में यहाँ पे हो जा रही है गुण संधि। ठीक है, ऑप्शन बी सही आंसर है, इसमें हो जाएगी आपकी गुण संधि। नेक्स्ट देखिए, व्यवस्था शब्द का निर्माण किससे हुआ है? ठीक है, तो व्यवस्था जो शब्द है दोस्तों, इसका निर्माण किस कि, किसके द्वारा हुआ है ये पूछा गया है। तो व्यवस्था शब्द का निर्माण हुआ है उपसर्ग से, यानी कि ऑप्शन ए इसमें सही आंसर हो जाएगा, उपसर्ग से हुआ है व्यवस्था शब्द का निर्माण। अगला देखिए, टिकट घर कैसा शब्द है? ठीक है, तो टिकट घर बताना है आपने। देखिए शब्दों को आप याद कर ले, तद्भव शब्द, तत्सम शब्द, इसके साथ साथ देशज शब्द, विदेशज शब्द, ठीक है, रूढ़ शब्द, यौगिक शब्द, योगरूढ़ शब्द क्या होते हैं, ये सभी आपको पता होने चाहिए। तो टिकट घर की मैं बात करूँ दोस्तों, तो ये दो शब्दों से मिलकर बना है। पहला है टिकट, ठीक है, टिकट यानी कि इंग्लिश भाषा का शब्द है और घर जो है हिंदी का है। ठीक है, तो इंग्लिश और हिंदी दो भाषा के शब्दों से मिलकर बना हुआ शब्द है टिकट घर। और ऐसे शब्द जो किन्हीं दो भाषाओं के मेल से बने होते हैं, इन शब्दों को हम कहते हैं संकर शब्द, यानी कि ऑप्शन डी इसमें सही आंसर है, संकर शब्द कहलाते हैं। ठीक है, ऑप्शन डी हो जाएगा। बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ, आलस शब्द का विशेषण क्या होगा? तो आलस जो शब्द है इसका अगर हम विशेषण के आधार पर देखें तो कौन सा इसमें विकल्प सही होगा? तो आलस का विशेषण हो जाता है आलसी। ठीक है, तो आलस से क्या बनता है? आलसी। ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा, आलसी।
बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। कौन सा वर्ण घोष नहीं है? ठीक है, तो दिए गए विकल्पों में से कौन सा ऐसा वर्ण है दोस्तों जो घोष या सघोष बोल सकते हैं वो नहीं है? ठीक है, तो बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। ठीक है, तो घोष का मतलब क्या होता है, सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि घोष का जो अर्थ है वो क्या है। तो घोष का अर्थ होता है दोस्तों स्वर तंत्रियों में श्वास का कंपन होना। ठीक है, यानी कि जब भी हम ये स्वर बोलते हैं तो इनमें कंपन पैदा होता है, सघोष ध्वनियाँ पैदा होती हैं। ठीक है, बात की जाए सभी स्वर, जितने भी स्वर होते हैं दोस्तों वो घोष होते हैं। ठीक है, ध्यान रखिए जितने भी स्वर होते हैं वो घोष ध्वनियाँ होती हैं, सघोष ध्वनियाँ होती हैं। तो यहाँ पर देखिए ए है, अ है, ठीक है, तो ये तो स्वर में आ गए। अब छ और ड बचा इसमें। ठीक है, तो यहाँ पे मैंने क्या बोला आपको, घोष का अर्थ क्या होता है, जब हम स्वर बोलते हैं, जो भी हम अक्षर बोलते हैं उसमें श्वास का कंपन होना। ठीक है, यानी कि ए, अ, ड, ठीक है, कंपन होना। लेकिन छ जब बोलते हैं तो छ हम ऊपर ही ऊपर बोल रहे हैं। ठीक है, तो छ जो है दोस्तों ये अघोष अल्प प्राण एक व्यंजन है। ठीक है, ध्यान रखेंगे, छ क्या है, अघोष महाप्राण व्यंजन है। ठीक है, माफ कीजिएगा, छ है अघोष ना कि सघोष। बाकी जितने भी स्वर होते हैं वो सघोष होते हैं। ठीक है, समझ पाए होंगे। देखिए फिर से एक बार क्लियर कर देता हूँ आपको। यहाँ पे पूछा जा रहा है कि कौन सा वर्ण घोष नहीं है। घोष यानी कि सघोष की बात हो रही है। ठीक है, सघोष, तो सघोष में मैंने बोल दिया जितने भी स्वर होते हैं वो सभी स्वघोष होते हैं। ठीक है, तो दो विकल्प तो यहाँ पे वैसे ही डिलीट हो गए क्योंकि ये स्वर हैं ए और अ। ठीक है, इसके बाद बात करें दोस्तों जो कंपन वाली ध्वनि है जैसे ड है। ठीक है, ड की मैं बात करूँ दोस्तों ये स्वर सघोष अल्प प्राण होता है ड, जबकि छ की मैं बात करूँ तो छ होता है अघोष महाप्राण। ठीक है, अघोष महाप्राण, तो छ इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें, ऑप्शन सी। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। वह सर्वनाम के किस भेद के अंतर्गत आता है? ठीक है, तो वह जो शब्द है दोस्तों ये सर्वनाम के किस भेद में रखा जाता है? तो वह होता है दोस्तों अन्य पुरुष, यानी कि ऑप्शन डी इसमें सही हो जाएगा, अन्य पुरुष। चलिए अगला क्वेश्चन है, भाववाचक संज्ञा के अंतर्गत आते हैं। तो संज्ञा के भी भेद हैं, आप पढ़ लीजिएगा एक बार अच्छे से। ठीक है, लूसेंट सामान्य हिंदी में सभी चीज़ें दी हुई हैं, ये जितने भी क्वेश्चन आ रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए भाववाचक जो संज्ञा होगी, भाव दिखा रहे हैं ना इसमें, तो भाव से क्या पता चलेगा मैं किसी की भी जैसे गुण या दोष हैं। ठीक है, ऑप्शन बी हो जाएगा इसका, गुण और दोषों का पता चलता है भाववाचक संज्ञा के अंतर्गत। नेक्स्ट देखिए, हिंदी शब्दकोश में सबसे पहले आने वाला शब्द कौन सा होगा इनमें से? ठीक है, तो हिंदी शब्दकोश जैसे इंग्लिश में होता है ना, शब्दकोश में कौन सा वर्ड पहले आएगा होता है, उसमें हम देखते हैं अल्फ़ाबेटिक क्रम, वैसे ही यहाँ पे भी व्यंजनों का क्रम देखा जाता है। ठीक है, उसी के आधार पे शब्द हम चूज करते हैं। तो यहाँ पे अगर हम देखें कौन सा शब्द इसमें सबसे पहले आना चाहिए, ठीक है, तो देखिए पहला जो वर्ण है वो तो व है। ठीक है, तो पहला वर्ण तो वो है, इससे डिफाइन नहीं हो पा रहा कि कौन सा पहले आएगा। लेकिन अब इसके बाद हम जाते हैं दूसरे में, तो दूसरा हमारे पास है क।
इसमें क है आधा, वक्त आधा क है, जबकि वक्र में पूरा क है। यानी कि देखिए ये दो तो डिलीट हो गए क्योंकि सौ बहुत बाद में आता है, गौ बाद में आता है, ठीक है, वो सब में है, तो ये दो तो पीछे ही आएंगे। लेकिन अब वक्र और वक्त में कौन पहले आएगा, तो वक्त पहले आएगा क्योंकि इसमें आधा क का उपयोग हुआ है, जबकि वक्र में पूरे क का उपयोग हुआ है। तो वक्त जो शब्द है वो इन दिए गए विकल्पों के आधार पर सबसे पहले आएगा, ठीक है, ऑप्शन ए इसमें सही हो जाएगा, ठीक है। समझ पाए ना, जो शब्दकोश है, जो हमारी शब्दकोश में व्यंजनों का क्रम है उस आधार पे हम चूज करते हैं। देखिए चार के चार शब्दों में वो है सबसे पहले, ठीक है, तो डिफाइन नहीं हो पा रहा है, लेकिन सेकंड वाले वर्ड शब्द से हम अंक जो अक्षर है उससे हम डिफाइन करेंगे जो सेकंड वाला है। तो सेकंड में सबसे पहले वाले में क आ रहा है, आधा क, और दूसरे वाले में पूरा क आ रहा है, तीसरे वाले में सौ आ रहा है, ठीक है, रॉ व र स आ रहा है, आधा रॉ आ रहा है, ठीक है, वर्ष आधा रॉ आ रहा है, और चौथे वाले में वर्ग, इसमें भी रॉ आ रहा है। तो रॉ तो बहुत पीछे आता है व्यंजनों में क्रम में देखा जाए, क पूरा वाला देखिए बाद में आएगा आधे क से, तो ये पहले आ जाएगा, तो वक्त इसमें पहले होगा, ठीक है, तो ऐसे समझना पड़ता है। अगला देखिए, मतवाला नामक साप्ताहिक समाचार पत्र का प्रकाशन किसने किया था? ये पूछा जा चुका है प्रीवियस किसी एग्जाम में, मतवाला पत्रिका। तो मतवाला पत्रिका को संपादित करने वाले व्यक्ति इनमें से सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी, ऑप्शन ए सही आंसर है, निराला जी ने इसको संपादित किया था। अगला देखिए, निम्न में से सुमेलित नहीं है, तो इनमें से कौन सा सुमेलित नहीं होगा? अच्छा क्वेश्चन है, देखिए कौन सा सुमेलित नहीं है, ठीक है। तो देखिए इसमें जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा कर्ता ने कर्म को, ठीक है, कर्म को करण से के द्वारा संप्रदान के लिए, ठीक है, तो संप्रदान के लिए, तो यहाँ पे संप्रदान में को नहीं होता और मैं भी नहीं होता, यानी कि दो इसमें गलत दिए गए हैं, ठीक है। लेकिन ऑप्शन बी में भी अगर अगर हम देखें तो कर्म को ए तो होता है इसमें, ठीक है, हे नहीं होना चाहिए, ये भी गलत हो रहा है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन ही I think इसमें थोड़ा मिसप्रिंटिंग हो गई है, ठीक है। तो जो हमारे कारक होते हैं, देखिए कर्ता ने कर्म को और कर्म को के साथ यहाँ पे ए भी होता है, बहुत सी कम बुक्स में दिया है। इसके बाद देखिए करण से के द्वारा, बिल्कुल सही है, संप्रदान के लिए होता है केवल, ठीक है, संप्रदान के लिए, तो ये को और मैं इसमें एक्स्ट्रा है, तो यहाँ पे दोनों विकल्प देखिए गलत हैं, तो इस क्वेश्चन को स्किप कीजिए, एक बार चेक कर लीजिएगा आप। कारकों को चिन्ह जो होते हैं वो ज़रूर देखिएगा, डिस्क्रिप्टिव सेशन भी है प्लेलिस्ट में और आप बुक्स में भी देख सकते हैं। अगला देखिए, ऋण के रूप में आर्थिक सहायता के लिए एक शब्द क्या होगा, ठीक है, अगर हम ऋण के रूप में किसी को आर्थिक सहायता दे रहे हैं तो उसके लिए एक शब्द क्या होगा, तो इसके लिए एक शब्द यूज किया जाता है दोस्तों, इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन ए इसका सही आंसर है, ठीक है। तो इसको बोलते हैं तकावी, ठीक है, ऋण के रूप में आर्थिक सहायता देने के लिए जो एक शब्द होता है तकावी देना, ठीक है, तकावी, ऑप्शन ए।
अगला देखिए, अनुपस्थित में उपसर्ग कौन सा होगा? ठीक है, तो उपसर्ग क्या होते हैं? जो शब्द के प्रारंभ में जुड़कर उनका अर्थ बदल देते हैं, ठीक है, वो उपसर्ग कहलाते हैं। तो अनुपस्थित की मैं बात करूं दोस्तों तो इसमें हो जाएगा देखिए अन धन उपस्थित, ठीक है, जैसा कि मैं आपको बता चुका हूँ शब्दों के प्रारंभ में जुड़कर अर्थ बदलते हैं जो, ठीक है। तो उपस्थिति के आगे जब हम अन लगा देते हैं तो ये अनुपस्थित हो जाता है, यानी कि ऑप्शन बी सही आंसर है, अन उपसर्ग होगा इसमें, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए व्यभिचारी का विलोम शब्द क्या होगा? तो व्यभिचारी, इसका विलोम शब्द अगर हम देखें तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों व्यभिचारी व्यक्ति का मतलब, व्यभिचारी का मतलब होता है ऐसा व्यक्ति दुष्ट टाइप का जो गलत काम करता है, ठीक है। तो अच्छे काम करने वाले को या बढ़िया आदमी को हम बोलते हैं सदाचारी, ऑप्शन डी हो जाएगा इसका विलोम शब्द, व्यभिचारी का विलोम सदाचारी। अगला देखिए, राजभाषा आयोग का गठन कब हुआ था? अच्छा क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा जाता है ये एग्जाम में, ठीक है। राजभाषा आयोग का गठन कब हुआ था? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, 7 जून 1955 को हुआ था राजभाषा आयोग का गठन, ठीक है, 7 जून 1955। अगला देखिए, खबर का घटनास्थल से सीधा प्रसारण क्या कहलाता है? ठीक है, तो देखिए आपके क्वेश्चन बहुत ज़्यादा बनते हैं जनसंचार एवं पत्रकारिता वाले टॉपिक से भी। आजकल के एग्जाम में अगर आप देखें तो बहुत से क्वेश्चन आ रहे हैं यहाँ से, ठीक है। तो कोई भी न्यूज़ है, जैसे हम न्यूज़ देखते हैं कोई भी, ठीक है, जैसे टेलीविज़न में न्यूज़ देखते हैं, वहाँ पे कोई भी न्यूज़ आती है जिसमें खबर का डायरेक्टली सीधा प्रसारण देखते हैं हम घटनास्थल से जहाँ पे हुई है। जैसे कभी बाढ़ आ जाती है वहीं पर रिपोर्टर पहुँच जाते हैं और दिखाते हैं वो, तो ऐसी घटना को बोलते हैं लाइव, ठीक है, लाइव। आपने देखा होगा ना, ऊपर चैनल आइकन के बगल में लिखा हुआ भी आता है लाइव, तो लाइव कहलाती है ऐसी ऐसी हमारी न्यूज़ ब्रॉडकास्टिंग जो होती है। नेक्स्ट देखिए, विद्यापति की पदावली किस भाषा में लिखी गई थी? तो विद्यापति जी ने लिखी थी पदावली और इसको लिखा था उन्होंने मैथिली भाषा में, ठीक है। ऑप्शन यहाँ पे ऊपर नीचे हो गए, आपको याद रखना है मैथिली भाषा, ठीक है। तो पदावली किस में लिखी गई थी? मैथिली भाषा में, बिल्कुल सही आंसर है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ये क्वेश्चन भी बहुत बार बनता है एग्जाम में, आपने देखा होगा दोस्तों, जो हिंदी शब्द है इसकी उत्पत्ति कहाँ से हुई है, ठीक है। तो हिंदी जो शब्द आया सबसे पहले प्रचलन में, ये बेसिक कहाँ से निकला है? तो ये निकलता है दोस्तों सिंधु से, ठीक है। तो सिंधु शब्द से ही हिंदी शब्द की उत्पत्ति हुई है। अगला देखिए, ब्रजबुली नाम से जानी जाती है, तो ब्रजबुली इनमें से किसको बोला जाता है? बहुत अच्छी क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। ब्रजबुली के नाम से यहाँ पे कौन सी लैंग्वेज जानी जाती है? And the right answer is option D, पुरानी जो बांग्ला भाषा है दोस्तों इसको ब्रजबुली के नाम से जाना जाता है, ठीक है, पुरानी बांग्ला को, ऑप्शन डी। चलिए लास्ट क्वेश्चन है देखिए आज के इस टेस्ट सीरीज का, शुद्ध वाक्य का चयन करना है आपने, ठीक है। चार वाक्य दिए, इनमें से बताइए कौन सा बिल्कुल एक्यूरेट है।
तो यहाँ पर अगर हम देखें दोस्तों तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, श्री कृष्ण के अनेक नाम हैं। ठीक है, ये बिल्कुल शुद्ध वाक्य है, ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। ठीक है, श्री कृष्ण के अनेक नाम हैं। अगर बात करें देखिए यहाँ पे, यह मेरा पुस्तक है तो नहीं होगा, मेरी पुस्तक है होना चाहिए। ठीक है, बाघ और बकरी एक घाट में पानी पीते हैं तो ये तो वैसे अशुद्ध है। ठीक है, और ऑप्शन सी में भी हम देखें तो बंदूक उपयोगी शस्त्र है। ठीक है, तो बंदूक उपयोगी शस्त्र है। ठीक है, इसमें भी थोड़ा लग रहा है कि ये भी सही होना चाहिए वैसे, बंदूक एक उपयोगी शस्त्र है। ठीक है, शस्त्र और अस्त्र में यहाँ पे थोड़ा कन्फ्यूजन है, इस वजह से थोड़ा डिफ़िकल्टी हो रही है, लेकिन आंसर की के हिसाब से ये बिल्कुल सही है। श्री कृष्ण के अनेक नाम हैं, ये बिल्कुल शुद्ध है। फिर भी एक बार आप देख लीजिएगा, थोड़ा डाउटफुल लग रहा है, एक बार चेक जरूर कीजिएगा आप इसको। ठीक है, तो दोस्तों ये था सामान्य हिंदी पार्ट 69। ठीक है, तो देखिए इतने पार्ट यहाँ पे हो चुके हैं दोस्तों इस सीरीज के, उनसत्तर पार्ट हो गए, उनहत्तर पार्ट हो गए हैं, और हर पार्ट में आपको ट्वेंटी क्वेश्चन मिलते हैं। तो इस हिसाब से लगाइए आप कितने क्वेश्चनों का आपका रिवीजन हो गया है। ऐसे ही यूके जीके में हमारे पार्ट सेवेंटी सिक्स तक हो गए हैं, और वहीं जीके की बात करें तो जीके में आई थिंक फोर्टी या फोर्टी टू प्लस हो गए हैं। तो बहुत सी सीरीज़ें यहाँ पे चल रही हैं आपके लिए ग्रुप सी एग्जाम के लिए, तो रामबाण ये टेस्ट सीरीज़ें हैं, तो आपने बिल्कुल भी स्किप नहीं करना चाहिए इनको। ठीक है, तो चलिए जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक में, तब तक आप लोग अच्छे से अपनी स्टडी करें, खूब मेहनत करें दोस्तों, मेहनत करेंगे तो सफलता एक दिन ज़रूर मिलेगी। इसी आशा के साथ जल्दी मिलूंगा। जय हिंद, जय उत्तराखंड।